वर्ष उन्नीस में दिबियापुर NTPC प्लांट के साथ हुए एक समझौते ने फतेहपुर के जहानाबाद क्षेत्र के हजारों किसानों की लाखों हेक्टेयर भूमि असिंचित हो गई। तो वहीं इस समझौते के तहत एनटीपीसी प्लांट को रजबहे का पानी बेचा गया था और इसके बदले 26 राजकीय नलकूपों को लगा करके वहां पर राजबहे को चलाना था, किंतु राजकीय नलकूप नहीं लगाए जा सके और रजबहा सूख गया। इसके बाद विधानसभा चुनाव में तत्कालीन विधायक प्रकाश नारायण अवस्थी चुनाव हार गए। तब से प्रत्येक चुनाव में घाटमपुर जहानाबाद रजबहा बड़ा मुद्दा बनता रहा। एक बार फिर रजबहे में सियासी पानी छोड़ा गया है। अब देखने वाली बात है कि यह चुनाव तक पानी चलने वाला है या फिर हकीकत में किसानों की तकदीर को बदलने वाला है।
जहानाबाद घाटमपुर रजबहा सन 1985 में जहानाबाद के तत्कालीन विधायक प्रकाश नारायण अवस्थी ने दिबियापुर NTPC प्लांट को एक समझौते में इसका पानी जो है बेच दिया था और उसके बदले में 26 राजकीय नलकूप लगाए जाने थे जो नहीं लग पाए। इसके बाद से जो किसानों की लाखों हेक्टेयर जो भूमि है वो लगातार असिंचित होती रही। पिछले 20 वर्षों से जहानाबाद घाटमपुर रजबहा विधानसभा चुनाव में मुद्दा बनता रहा है और चुनाव के पहले पानी छोड़ा जाता रहा है, जिसमें जो जनप्रतिनिधि हैं जीतने के बाद इसे ध्यान नहीं देते रहे। एक बार जहानाबाद विधानसभा में फिर इस रजबहे में पानी छोड़ा गया है। अब देखने वाली बात है कि ये पानी क्या सियासी पानी है या फिर वास्तव में किसानों की खुशहाली लाने के लिए है। कैमरामैन शिवम यादव के साथ अनूप तिवारी, JMD News फतेहपुर।
हमारा वीडियो पसंद आया हो तो हमें लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें ताकि हर खबर का अपडेट आप तक पहुंचे तुरंत। आप हमें इंस्टा, Twitter और Facebook पर भी फॉलो कर सकते हैं। हमारी आईडी है at the rate J M D news flash.